अब sarcasmर्म जी सभी को आप सब कैसे हैं आप आपसब ठीक ठाक होंगे और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूटूबresir पैनल में और जी मैं जा रही हूं गाय का दूद निकालने तो चलो चलते हैं गाय का दूद निकालते हैं और यह आ गया हमारा खरक जहां पर हम अपने गाय रखते हैं चलो जी गाय का दूर निकाल कर गए सारा काम कर गए हां से और मैं घर चली जाओंगी और फिर मैं इसमें शाम का कोई भी वीडियो एड नहीं कर पाई तो यह जी सुबह का दूसरे दिन अगले दिन सुबह का तो सुबह के बज़ रहे हैं पाच और गुड मॉनिंग सभी को और यह मैंने पूरे घर में पूचा लगा चुकी हूं तो मेरे बाद में याद आई कि वीडियो बनानी है तो यह मैंने लास्ट करूं रह रहा था तो मैं पूचा लगा रही हूं और पूचा लगा करके ना आउंगी दो में पिर आज अमावस यह तो अमावस भी मनानी है म में तनी जवा की खीर और नाल बनाऊंगी बुल्टिया में बनाऊंगी अ अगर टॉल्टिया नोग आपके जल जली ज़ली पोचा लाइक करने अब नहा दो नहीं अगी फिर खाना बनाऊंगी बाद में आप सब कैसे हैं यह जरूर बताना ठीक ठाक है सब और चैनल पर नए हैं तो प्लीज लाइक करें सस्क्राइब करें चैनल पर नए हैं तो सस्क्राइब जरूर करें वीडियो लाइक करें और इस सबसे बड़ी बात मैं बोलती ही फूल जाती हूं मुझे क्या बोलने हैं तो मैंने यह दाल रख दी है उबालने के लिए इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला है दो तीन बूंद तेल की डाली है तेल से उपने के नहीं बाहर ने बिखरेंगी कूकर में और टमाटर जानवी तीन सीटे में धाल कर दियार हो जाएगी अ कर दो देखे अब चले हम कोकर खोलते हैं और देखते हमारी दाल जादू मंदर से बहुत जल्दी बनकर त्यार हो गई है यह पक चुकी है दाल गल चुकी ए है बिल्छूल और टमाटर बी बिल्कूल इसमें गल चुके कि अब हम इसमें चुक्त रेडिक करते हैं यहमने लिए डेशी घी को कम थोड़ा सा कर्म न डीजा कर वंगे जीरा अदू जीरा डाल डिया है इसमें आप और प्याज इसमें एक प्याज कक्ट का था और असे बिगों करीपते का चौक इसमें बहुत ही अच्छी खसुआती है तो अब इसमें डाल दें हम भल्दी मिरच नमक हमने उबालते हैं टाइम ही डाल दिया था तो जी ये रेडी हो गई हमारी दाड और शलाद ये दाड है ये जवा की खीर है और ये शलाद और ये लसी अगर रोटी तो जी सब खाली जिएगा और आगे चल कर करते हैं थोड़ी सी मस्ती तो जरूर वताईएगा कि हमारा नाचलाना केसा लगा ये मैर मेरी बेटी है थोड़ी समस्ती करें तो जी चैनल को सिस्प्राइब जरूर करें जी आपको डाइक करें